शनि देव की मूर्ति काले रंग की ही क्यों होती? पुरानी कथाओं के अनुसार शनि देव की मूर्ति काले रंग में ही क्यों होती है और उनकी मूर्ति को घर के मंदिर में क्यों नहीं रखना चाहिए? कहते हैं कि अत्यधिक उपवास करने के कारण गर्भ में ही शनिदेव का रंग काला हो गया था। चलिए अब जानते हैं आखिर ऐसा हुआ क्यों। शनि एक ऐसा नाम है जिसे पढ़ते सुनते ही लोगों के मन में भय उत्पन्न हो जाता है। ऐसा कहा जाता है कि शनि की कुदृष्टि जिस पर पड़ जाए वह रातों रात राजा से भिखारी हो जाता है और वही शनि की कृपा से भिखारी भी राजा के समान सुख प्राप्त करता है। यदि किसी व्यक्ति ने कोई बुरा कर्म किया हो तो वह शनि के प्रकोप से बिल्कुल नहीं बच सकता। शनिदेव और सूर्यदेव की आपस में बिल्कुल नहीं बनती। शनि सूर्य से शत्रुता का भाव रखते हैं। शनि और सूर्य के संबंध में शत्रुता तो ठीक है, लेकिन हैरानी की बात यह है कि शनि सूर्य के ही पुत्र है और पिता पुत्र में बल्कि शत्रुता का संबंध कैसे हो सकता है? आइए आपको बताते हैं कैसे शनिदेव बने अपने पिता के शत्रु। पौराणिक कथाओं के अनुसार सूर्य और शनि की इस शत्रुता के पीछे की कहानी कुछ इस प्रकार से है। हुमायूं के सूर्यदेव का विवाह त्वष्टा की पुत्री संज्ञा के साथ हुआ और सूर्यदेव का तेज बहुत था, बहुत अधिक, जो संज्ञा से सहन नहीं हो पाता था। फिर भी जैसे तैसे उन्होंने सूर्यदेव के साथ जीवन बिताना शुरू कर दिया। देवस्थ, मनु, यम और यमी के जन्म के बाद उनके तेज को सहन करना संज्ञा के लिए बहुत बेकार होने लग गया। तब उन्होंने एक उपाय सूझा। उन्होंने अपनी परछाई छाया को सूर्यदेव के पास छोड़कर वह वहां से चली गई। सूर्यदेव को छाया पर जरा भी संदेह नहीं हुआ कि यह संज्ञा नहीं है। अब सूर्यदेव और छाया खुशी खुशी अपना जीवन व्यतीत कर रहे थे। उनके मिलन से सावर्ण्य, मनु, तप्ती, भद्रा एवं शनि का जन्म हुआ। जब शनि छाया के गर्भ में थे, छाया तपस्यारत रहते हुए उपवास करती रहती थी। कहते हैं कि अत्यधिक उपवास करने के कारण ही गर्भ में ही शनिदेव का रंग काला हो गया। जन्म के बाद जब सूर्यदेव ने शनि को देखा, उनके काले रंग को देखकर वह उनको अपनाने से इनकार करते। छाया पर उन्होंने आरोप लगाया कि यह उनका पुत्र नहीं है। लाख समझाने पर भी सूर्यदेव बिल्कुल नहीं माने। इसी कारण खुद के और अपनी माता के अपमान के कारण शनिदेव और सूर्यदेव से वैरभाव रखने लगे। शनिदेव ने अपनी साधना तपस्या द्वारा शिवजी को प्रसन्न कर अपने पिता सूर्य की भांति ही शक्ति प्राप्त की और शिवजी ने शनिदेव को वरदान मांगने को कहा। तब शनिदेव ने प्रार्थना की, युगों युगों में मेरी माता छाया की पराजय होती रही है। मेरे पिता सूर्य द्वारा उनका बार बार अपमानित व प्रताड़ित हुआ है। अब माता की इच्छा है कि मेरा पुत्र अपने पिता से मेरे अपमान का बदला ले और मैं उनसे भी ज्यादा शक्तिशाली बनूं। तब भगवान शंकर ने वरदान देते हुए कहा कि नव ग्रहों में तुम्हारा सर्वश्रेष्ठ स्थान होगा। मानव तो क्या देवता भी तुम्हारे नाम से डरेंगे।
दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही वीडियो के साथ आगे मिलेंगे। धन्यवाद।